प्यारे दोस्तों, धर्म शास्त्र में औरतों के बारे में आचार्यों द्वारा बताया गया कि औरतों के बालों में इन्हें धोने में अगर थोड़ी बहुत गलती की जाती है या फिर तेल लगाने में कोई गलती की जाती है तो इससे भी घर में आर्थिक तंगी का आना निश्चित हो जाता है। औरत के लिए हम इस वजह से भी ये बात कहते हैं क्योंकि औरत घर की धुरी मानी जाती है, नींव मानी जाती है। प्यारे दोस्तों, अगर औरतें सही टाइम पे और सही तरीके से हर चीज़ को करती हैं तो कहीं ना कहीं माँ लक्ष्मी हमेशा प्रसन्न होती है। प्यारे दोस्तों, ये बताया जाता है कि औरतों के बाल जब खुलते हैं या इनको पकड़ने की कोशिश कोई मर्द गलत तरीके से करता है तो इस पे काफ़ी बार युद्ध भी छिड़े हैं, जैसे कि रामायण, महाभारत। इसमें रावण ने भी माता सीता के केशों को छूने का प्रयास किया था तो भगवान राम ने लंका की ईंट से ईंट बजा दी थी। वहीं जब पांचाली के बालों को दुशासन ने छुआ था तो पांडवों ने भगवान कृष्ण की सहायता से युद्ध में विजय प्राप्त की थी। दोस्तों, हर तरीके से हम आपको वो चीज़ बताना चाहते हैं जिनसे कि आपके घर परिवार में सुख, शांति और संपन्नता बनी रहे। इसलिए औरतों को हमेशा अपने बालों को साफ़ सुथरा रखने की तो सलाह दी जाती है, साथ ही ये भी बताया जाता है कि उन्हें हफ़्ते में दो बार अपने बाल अवश्य धोने चाहिए, जो कि इस प्रकार से है कि आप शुक्रवार और रविवार के दिन अपने बालों को अवश्य धोएँ। साथ ही आप सोमवार, मंगलवार और बुधवार के दिन अपने बालों में तेल लगा सकते हैं। तेल लगाएँ तो आप विशेष रूप से ध्यान दें कि जब आप कंघी करते हैं तो आपके बाल उतरते हैं तो उन बालों को आप एक जगह रखें। ये नहीं कि आपने बाल में कंघी की और आपके बाल इधर उधर उड़ते डोलें, इससे भी इज़्ज़त में फ़र्क आता है। दोस्तों, आप बालों में कंघी दिन में दो तीन बार तो अवश्य करें, लेकिन इस बात का विशेष रूप से ख्याल रखें कि जब गोधूली हो, जब दोनों वक्त मिल रहे हो, उस टाइम में बालों में कंघी ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो माँ लक्ष्मी नाराज़ हो जाती है। आप इन बातों पर विशेष रूप से ध्यान दें और अगर आप इसी तरीके के वीडियो देखना पसंद करते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताएँ, ताकि आने वाले समय में हम इसी तरीके के वीडियो आपके पास भेज सकें।